Hello everyone, I am Brijesh. In this video we are going to start class 8 math exercise 6.4 with question 4. In this question we have find the least number which must be subtracted from each of the following numbers so as to get a perfect square. तो यहाँ पर जो नंबर्स हमें गिवन है इन नंबर्स में से हम ऐसा कौन सा smallest number least number subtract करें तो यहाँ पर ये नंबर परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। नेक्स्ट यहाँ पर also find the square root of the perfect square so obtain. तो यहाँ पर जो नंबर आप सब्ट्रैक्ट करोगे एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपको एक न्यू नंबर ऑब्टेन होगा, तो उस ऑब्टेन हुए नंबर का आपको स्क्वायर रूट भी फाइंड करना है। तो यहाँ पर इसको हम सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर जो दे रखा है 402, इस तरह से लिखेंगे यहाँ पर 402। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम क्या करेंगे, पेयर बनाएंगे। तो फर्स्ट पेयर हमारा ये बन गया एंड सेकंड पेयर ये बन गया। अब ऐसा नंबर लेंगे एंड उसका स्क्वायर करेंगे जो यहाँ पर 4 के इक्वल हो या फिर 4 से ग्रेटर ना हो, 4 से कम ही हो। तो यहाँ पर जो 2 का स्क्वायर होता है वो यहाँ पर 4 होता है, तो 2 का 4 होता है एंड 3 का 9 होता है, जो यहाँ पर 4 से ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम 4 से ही करेंगे, यहाँ भी 4 आ जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर बचेगा 0। तो यहाँ पर जो लिखने की हमें कोई भी ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। अब नेक्स्ट यहाँ पर जो पेयर दे रखा है 0 2 यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब नेक्स्ट 2 में 2 ऐड करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 4, 4 हो गया यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए अगर हम यहाँ पर 1 लिखते हैं, यहाँ पर 1 लिखते हैं तो हमें 1 से ही यहाँ पर मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी इस तरह से, तो यहाँ पर आंसर 41 ही आएगा। तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा है 2 से, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 0, तो हम यहाँ पर 0 से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आंसर इस तरह से आएगा 0 में। तो यहाँ पर देखिए यहाँ भी 0 हो जाएगा एंड यहाँ भी 0 एंड यहाँ भी 0 हो जाएगा। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे 2, 2 आएगा। तो 2 ऐसा नंबर है, इसमें से हम 2 सब्ट्रैक्ट कर दें, 2 सब्ट्रैक्ट कर दें एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर हमें मिलेगा वो यहाँ पर ऑब्टेन होगा, वह नंबर यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर होगा। तो इसमें से हम 2 सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो यहाँ पर 402 माइनस 2 सब्ट्रैक्ट करेंगे, यहाँ पर जो 2 बचा है। अब नेक्स्ट यहाँ पर, यहाँ पर आंसर आएगा 400 आंसर आ जाएगा। 2 में से 2 माइनस करेंगे यहाँ पर 0 बचेगा। अब यहाँ पर ये नंबर हमें ऑब्टेन हुआ है, इस नंबर का हमें स्क्वायर रूट भी फाइंड करना है। तो यहाँ पर 400 लिखेंगे इस तरह से। अब नेक्स्ट स्टेप में हम बनाएंगे पेयर, एक पेयर हो गया एंड सेकंड पेयर यहाँ पर ये बन गया। 2 का स्क्वायर होता है 4 होता है, तो यहाँ पर 4 आ जाएगा और नेक्स्ट यहाँ पर ये पेयर इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। 2 में 2 ऐड करेंगे यहाँ 4 हो जाएगा, यहाँ 0 आएगा, यहाँ भी 0 हो जाएगा एंड यहाँ भी 0 आएगा एंड इस तरह से इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर हमारा यहाँ पर 0 में आएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए ये नंबर पूरा यहाँ पर कट हो गया, कोई भी रिमाइंडर यहाँ पर नहीं बचा। तो this mean is यहाँ पर इसका जो आंसर हो गया, इसके 2 आंसर होंगे। फर्स्ट यहाँ पर 2 आंसर हो गया और नेक्स्ट यहाँ पर सेकंड आंसर यहाँ पर होगा 20।
टू आंसर यहाँ पर जो हमने सब्ट्रैक्ट किया था वो है, एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर ऑब्टेन हुआ है उसका आंसर यहाँ पर 20 आया है, स्क्वायर रूट उसका 20 आया है। तो इस तरह से आपको इस वाले पार्ट का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर दे रखा है वन नाइन एट नाइन। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, पेयर बनाते हैं। अब यहाँ पर देखिए 19 है यहाँ पर ये, तो यहाँ पर 4 का स्क्वायर होता है 16 एंड 5 का होता है 25, 5 का ज़्यादा है 19 से, तो यहाँ पर 4 का ही स्क्वायर लिखेंगे। यहाँ पर अगेन यहाँ, यहाँ पर क्या करेंगे, 9 में से 6 माइनस करेंगे, यहाँ पर आएगा 3 एंड यहाँ पर 8 9, इस तरह से पेयर आ जाएगा पूरा। 4 में 4 ऐड करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा 8, 8 हो गया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको बहुत ही अटेंशन, बहुत ही ध्यान से करना है। अब यहाँ पर देखिए 8 है यहाँ पर ये, अब 8 का टेबल आप 38 तक पढ़िए, 38 तक, 38 से कम हो, 38 से ज़्यादा ना हो, तो यहाँ पर 8 बन जा 8, 8 टू जा 16, 8 थ्री जा 24, 8 फोर जा 32 एंड 8 फाइव जा 40। तो यहाँ पर 40 ज़्यादा है, यहाँ पर 38 है, तो यहाँ पर हम 8 4 तक ही पढ़ेंगे, 8 का टेबल 4 तक ही पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे इस तरह से, तो यहाँ पर 4 फोर जा 16, 4 एट जा 32 एंड 1 ऐड करेंगे, यहाँ पर 33 हो जाएगा। अब 33 हो गया तो यहाँ पर हम 4 लिखेंगे एंड यहाँ भी 4 हो जाएगा और नेक्स्ट यहाँ पर आंसर आएगा 3 3 6, यहाँ पर आंसर हो गया। एंड इसको हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको तो यहाँ पर बचेगा 3 एंड यहाँ पर आ जाएगा 5। तो यहाँ पर 53 आंसर आ गया। तो 53 यहाँ पर रिमाइंडर बचा है ये। तो दिस मीन इज अगर हम इसमें से, इस नंबर में से 53 सब्ट्रैक्ट कर दें तो यहाँ पर ये नंबर हमारा परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो इसमें से हम 53 सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो यहाँ पर 1989 माइनस 53। अब यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर बचेगा 9 में से 3 माइनस किया, यहाँ पर 6 आएगा और नेक्स्ट यहाँ पर 8 में से 5 तो यहाँ पर 3 आएगा और नेक्स्ट यहाँ पर 1 9 इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर जो नंबर हमें ऑब्टेन हुआ है उस नंबर का हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो यहाँ पर स्क्वायर रूट फाइंड करना होगा, तो हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं। यहाँ पर 4 फोर जा 16, तो यहाँ पर 16 हो जाएगा और नेक्स्ट यहाँ पर 8 हो जाएगा, 4 में 4 ऐड करेंगे 8 आ जाएगा यहाँ पर एंड यहाँ पर आएगा 3 एंड ये पेयर यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए अगर हम इसकी मल्टीप्लाई 4 से करते हैं तो यहाँ पर आंसर 336 आ रहा है, तो यहाँ भी 336 ही आएगा। इस तरह से ये कट हो जाएगा एंड यहाँ पर कोई भी नंबर नहीं आएगा रिमाइंडर में। तो यहाँ पर यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर बन गया। तो दिस मीन इसका जो आंसर हो गया वो यहाँ पर फर्स्ट आंसर इसका है 53 और नेक्स्ट यहाँ पर सेकंड आंसर इसका हो जाएगा 44। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर 53 है, तो 53 मीन्स यहाँ पर ये हमें सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो नंबर हमें जो ऑप्टन हो रहा है उस नंबर का हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है, तो यहाँ पर 44 है। तो इस तरह से आपको इस वाले पार्ट का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर जो दे रखा है, अब यहाँ पर 3 2 फाइव ज़ीरो यहाँ पर दे रखा है, इसमें हम बनाएंगे पेयर, तो first pair and second pair. Five का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव एंड सिक्स का होता है थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर सिक्स का ज़्यादा आ रहा है थर्टी टू से, तो यहाँ पर हम फाइव से ही करेंगे, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होता है, यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से, तो यहाँ बचेगा सेवन। अब नेक्स्ट यहाँ पर ये पेयर यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर फाइव में फाइव ऐड करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा टेन। अब इस टेन का टेबल आपको सेवेंटी फाइव तक आपको पढ़ना है, तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव से बिलो हो, इससे ज़्यादा ना हो। तो टेन सेवन जा होता है सेवेंटी एंड टेन एट जा होता है यहाँ पर एट्टी, तो टेन एट जा ज़्यादा आ रहा है सेवेंटी फाइव से, तो यहाँ पर टेन सेवन जा तक हम जाएंगे। तो यहाँ पर अगर हम सेवन से करते हैं तो यहाँ पर इस तरह से हो जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का नाइन, अब कैरी यहाँ पर फोर हो गया, यहाँ पर आएगा फोर, सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे जीरो से, जीरो में फोर ऐड करेंगे यहाँ पर फोर हो जाएगा। अब सेवन वन जा सेवन, तो यहाँ पर आया सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन, यहाँ पर सेवन आएगा और नेक्स्ट यहाँ पर सेवन फोर नाइन और नेक्स्ट यहाँ पर सेवन आ जाएगा। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर बचेगा वन, टेन में से नाइन माइनस करेंगे यहाँ पर आएगा वन। अब यहाँ पर देखिए, अब वन इसमें से हम सब्ट्रैक्ट कर दें इस नंबर में से, अगर हम वन सब्ट्रैक्ट कर दें तो ये नंबर परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पर इसमें हम वन सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा three two five zero minus one, तो यहाँ पर आंसर आएगा three two four nine, four nine यहाँ पर आ जाएगा। एंड जो नंबर हमें ऑब्टेन हुआ है इस नंबर का हमें स्क्वायर रूट भी फाइंड करना है, तो यहाँ पर थ्री टू फोर नाइन, तो यहाँ पर इस तरह से फाइंड करेंगे। यहाँ पर फाइव का यहाँ पर आएगा, फाइव फाइव जा होता है ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर आएगा सेवन एंड यहाँ पर फोर नाइन, तो यहाँ पर हम सेवन लिखेंगे तो यहाँ पर टेन हो जाएगा, तो यहाँ पर सेवन ही आएगा। सेवन टाइम्स में यहाँ पर आंसर आ रहा था सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन, तो सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन, तो यहाँ पर इस तरह से इसको कट करेंगे तो यहाँ पर ओनली जीरो बचेगा। तो यहाँ पर इसके जो आंसर हो गया वो यहाँ पर इस तरह से हो गया, फर्स्ट यहाँ पर वन हो गया और नेक्स्ट यहाँ पर फिफ्टी सेवन। नेक्स्ट यहाँ पर जो दे रखा है एट टू फाइव, इसका हम फाइंड करेंगे स्क्वायर रूट। तो यहाँ पर डिवीजन मेथड से, तो यहाँ पर जो टू का स्क्वायर होता है फोर होता है एंड थ्री का होता है नाइन, तो थ्री का ज़्यादा हो रहा है तो यहाँ पर हम टू से ही करेंगे, यहाँ पर फोर आएगा और नेक्स्ट यहाँ पर एट में से फोर माइनस करेंगे, यहाँ बचेगा फोर एंड यहाँ पर ये पेयर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। टू में टू ऐड करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा फोर। अब फोर है यहाँ पर, तो फोर का टेबल हमें फोर्टी टू तक यहाँ पर करना होगा। तो फोर टेन ज़ा होता है फोर्टी, तो यहाँ पर किसी का भी टेबल हम डिवाइड में टेंस टाइम तक नहीं करते हैं। तो यहाँ पर हम करते हैं नाइन से इसकी मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर जब इसकी हम नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन का वन कैरी यहाँ पर एट हो गया, नाइन फोर ज़ा, नाइन फोर ज़ा होता है थर्टी सिक्स एंड थर्टी सिक्स में एट ऐड करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी फोर। तो यहाँ पर देखिए ये नंबर ज़्यादा आ रहा है इस नंबर से, तो नाइन से यहाँ पर नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर हम एट से करते हैं। तो यहाँ पर एट से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी एट से करेंगे, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का फोर, सिक्सटी फोर का फोर एंड कैरी यहाँ पर सिक्स हो गया। एट फोर जा, एट फोर जा थर्टी टू एंड उसमें सिक्स ऐड करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा थर्टी एट। तो यहाँ पर आया थ्री हंड्रेड एट्टी फोर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एट टाइम्स में यहाँ पर एंड यहाँ भी एट हो जाएगा एंड यहाँ पर आएगा थ्री एट फोर, यहाँ पर आएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड यहाँ पर बचेगा वन और नेक्स्ट यहाँ पर बचेगा फोर। तो यहाँ पर फोर्टी वन बचा रिमाइंडर। अगर हम इस नंबर में से फोर्टी वन सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये नंबर यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पर eight two five minus four one, तो यहाँ पर फाइव में से वन माइनस करेंगे, यहाँ बचेगा फोर और नेक्स्ट यहाँ पर ट्वेल्व में से फोर माइनस करेंगे, यहाँ पर आएगा एट, एट आएगा और नेक्स्ट यहाँ पर सेवन हो जाएगा। तो सेवन हंड्रेड एट्टी फोर हमें मिल गया। अब ये नंबर जो मिला है इस नंबर का हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो यहाँ पर सेवन एट फोर इसका हम स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं। टू टू जो होता है फोर, सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ थ्री आएगा एंड टू में टू ऐड करेंगे यहाँ फोर हो जाएगा एंड ये नंबर यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अगर हम यहाँ पर एट से मल्टीप्लाई करते हैं, एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो एट टाइम्स में यहाँ पर थ्री हंड्रेड एट्टी फोर आ रहा है। तो यहाँ पर ऑलरेडी हमें थ्री हंड्रेड एट्टी फोर मिल चुका है, तो यहाँ पर हम एट लिखेंगे एंड यहाँ भी हो जाएगा थ्री हंड्रेड एट्टी फोर। जब इसको हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें जीरो मिल जाएगा। तो इस तरह से इसका जो आंसर यहाँ पर हो गया, तो फर्स्ट यहाँ पर हो गया इसका हो गया फोर्टी वन और सेकंड यहाँ पर हो गया ट्वेंटी एट। तो फर्स्ट यहाँ पर वो है जो सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें मिल रहा है, तो यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है, तो यहाँ पर फोर्टी वन है एंड यहाँ पर जो सब्ट्रैक्ट नंबर हम कर रहे हैं एंड सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर हमें मिल रहा है उसका जो स्क्वायर रूट है वो यहाँ पर ट्वेंटी एट है। तो इस तरह से आपको इस वाले पार्ट का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जो दे रखा है फोर एंड यहाँ पर थ्री जीरो यहाँ पर लगी हुई हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में यहाँ पर हम बनाएंगे पेयर। तो फर्स्ट पेयर हो गया एंड यहाँ पर ये सेकंड पेयर हो गया। तो यहाँ पर सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स एंड सेवन का होता है फोर्टी नाइन। तो यहाँ पर सिक्स का यहाँ पर कम है फोर्टी से एंड सेवन का यहाँ पर ज़्यादा आ रहा है फोर्टी से, तो यहाँ पर हम सिक्स का ही करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा थर्टी सिक्स और नेक्स्ट यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको तो यहाँ बचेगा फोर एंड यहाँ पर ये पेयर इस तरह से आ जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर सिक्स में सिक्स ऐड करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा ट्वेल्व। अब यहाँ पर ये ट्वेल्व है, इस ट्वेल्व का टेबल आपको फोर्टी से कम तक पढ़ना है। तो यहाँ पर ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर एंड ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स एंड ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट। तो यहाँ पर जो फोर जा में यहाँ पर फोर्टी एट आ रहा है, तो यहाँ पर हम थ्री जा तक जाएंगे। तो यहाँ पर ट्वेल्व, तो यहाँ पर थ्री से करेंगे हम मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री वन जा थ्री, तो यहाँ पर आएगा थ्री टाइम्स में यहाँ पर थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन। तो यहाँ पर इस तरह से आ रहा है। और नेक्स्ट इसको हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करने के बाद यहाँ बचेगा वन और नेक्स्ट यहाँ बचेगा थ्री। तो इस तरह से यहाँ पर ये नंबर हमें मिल गया। यहाँ पर क्या है, ये रिमाइंडर है। अगर इस नंबर में से हम ये नंबर सब्ट्रैक्ट कर दें तो यहाँ पे नंबर परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो इसमें से हम सब्ट्रैक्ट करते हैं यहाँ पर फोर थाउजेंड माइनस थर्टी वन, इसमें से हम थर्टी वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर आंसर आएगा थ्री नाइन सिक्स नाइन, ये आंसर यहाँ पर आएगा। अब यहाँ पर जो नंबर यहाँ पर ऑब्टेन हुआ है इसका हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना है, तो यहाँ पर three nine six nine square root find करते हैं इसका, सिक्स से करेंगे यहाँ पर तो ये थर्टी सिक्स यहाँ पर हो जाएगा और नेक्स्ट सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ आएगा थ्री एंड ये पेयर यहाँ पर आ जाएगा सिक्स नाइन और नेक्स्ट सिक्स में सिक्स ऐड करेंगे यहाँ पर हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व हो गया यहाँ पर। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम यहाँ पर लेंगे थ्री, जब हम थ्री से मल्टीप्लाई यहाँ पर करेंगे तभी तो यहाँ पर थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन आएगा जो यहाँ पर इसके इक्वल है। तो यहाँ पर थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ पर कोई भी रिमाइंडर यहाँ पर नहीं बचेगा, कोई भी नंबर यहाँ पर नहीं बचेगा। एंड इसका जो आंसर यहाँ पर हो जाएगा, फर्स्ट इसका आंसर यहाँ पर थर्टी वन है और सेकंड यहाँ पर आंसर सिक्सटी थ्री है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन करना है। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन इजीली अंडरस्टैंड हुआ होगा।